हेलो अला, इम पुरुविक मेता, फ्रम CAC टचेन इंदी, एन वेलकम तो फ्रेश वीडियो ओफ लार्वेल, अब यहां से भाईया, शुरू होने वाली है, मैजिक वीडियो सिरीज, मैजिक वीडियो सिरीज, इसलिए मैं कहरा हूँ कि अब तक आपने सिर्फ लार्वेल का फं सीधा प्रोजेक स्टार्ट करता है, पर उससे पहले प्रोजेक तो हम बनाएंगे ही बनाएंगे, उससे पहले मैं यह चाहता हूँ कि हम यह सारी चीजे चोटे-चोटे मॉडिवल्स में इंप्लिमेंट करे, मॉडिल्स में मतलब कैसे, जैसे आज हम देखने वाले लॉग इ कैसे बनाते हैं तो ऐसे हम कोई भी अप्लिकेशन को टुकडे में डिवाइड करेंगे कि जो चीज़े इंपोर्टन्ट है लाइक लॉग इन लॉग आउट हो गया इंसर्ट अप्डेट डिलेट हो गया फिर चेंज पासवर्ड हो गया इमेल सांडिंग हो गया तो यह हम टुक जाधा नहीं होगी और मैकसिमाम पाँच या दस मिनिट का वीडियो होगा हर एक वीडियो जिसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा की कैसे चीज़े बनानी है नाव मेरा मक्सद था कि magic video क्यों कि magic video में इसलिए नाम दे रहा हूं कि जो लोग core php background चाहे है और larval 6 ना start किया था उनको larval थोड़ा complicated लगा होगा उनको लगा होगा कि यहां पर core php better था इसमें तो बहुत सारी configuration है बहुत जंजट है पर वह एक शुरूवत setup है और आप core php से यूज तरू थे इसलिए लेकिन जब आप यह login system देखेंगे कि मैं कितने time में बना रहा हूं तो अब आप definitely सोचोगे कि यार core php में तो यह करना में बहुत time लग जाता हूँ और मैं आपर यह यह दो तीन मिनिट में कर दी रहा हूँ so let's see how we are doing this तो सबसे पहले तो मैंने लार्वल की फ्रेश कॉपी इंस्टॉल की हुए यह यहां पर क्योंकि हम एक नया वर्जन यूज कर रहे हैं लार्वल का तो उसमें web.php होंगी so don't comment that हमारे लार्वल में routes.php नहीं है अगर आपका नया वर्जन है web.php यूज करो वह वह भी यहां एसा ही work करती है जैसे routes.php work करती है मैं अपर लार्वल 5.2 इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि मैंने शुरू आती लार्वल सीरीज में यह सिखाया है so जो लोग वहां से सिख्या आ रहे हैं उनकी link ना break हो ठीक है so let's start अब ही हमें login system बनाने के लिए एक database चाहिए तो हम चलते हैं php admin में यहां पर एक database बनाता है test larval नाम से और create पर क्लिक कर देते हैं तो यह हमारा database बन गया अब यह database को हमें larval में connect करना होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि dot env file में जाएंगे यहां पर हमारा database का नाम है test larval आप जो भी नाम यहां पर database का देना चाहिए दे सकते है like login system whatever relevant नाम देना वैसे तो अच्छा होता है पर मैं आप test larval दे रहा हूं अभी मेरा username है root मैंने को user नहीं बना हुआ है और password कुछ भी नहीं है अभी आप सोचोगे कि हमें login logout system बनाने के लिए यहां पर कौन से कौन से table चाहिए तो सबसे पहले user table चाहिए फिर password अगर हमें reset कराने तो उसके लिए table चाहिए तो अगर अप core php में होते हैं तो वो सब यहां पर बनाते होते हमें यहां पर कुछ भी नहीं करना है यह सब कुछ larval हमारे लिए करेगा चल यह देखते हैं कैसा है सो यहां पर अभी मैं कोई भी टेबल नहीं बना रहा हूं सिर्फ database है और सिर्फ मैंने यहां पर configuration की तो आप जैसे अपनी root directory में देखेंगे, जो project file है, उसमें .env होती है, .env.example में मत लिखना, .env file में यह है, अपने database का नाम user memo, password लिखके, save कर दो, अभी जाओ, command prompt में, command prompt open करो, और उसमें अपना जो project folder है, अगर आप zamp use कर रहे हैं, तो zamp ht dogs, और आपका folder का नाम होगा, और wamp use कर रहे हो, तो wamp www करके यहाँ पर project folder का नाम होगा, अभी यहाँ पर मेरी directory का नाम ही larvel है, अगर आप यहाँ पर login नाम से कोई folder बना रहे हो, तो login लिखो, कोई चकर नहीं, अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखे, command लगेंगे, php artisan migrate, php artisan migrate, यह क्या करता है, let's see अभी आप दिखते हैं, कि यहाँ पर कोई tables वगरा नहीं है, so definitely यह table create करेगा, so press enter and let's see, so migration table created successfully, और अब जब आप चाके database को refresh करेंगे, you will see there are three tables here, user table, जिसमें सारे field इसने बना दिया है, name, email, password, token, created it, updated it, everything, फिर password research के लिए उसने अपने आप यहाँ पर table बना दिया है, और यह है migrations, तो actually यह क्या है migrations, मैं आपको आगे वीडियो में अगर आपको सीखना होगा, तो detail में सीखाऊंगा, but अभी के लिए याद रखिए कि, symbol दरीके से, क्या कर सकते है migrations से, तो अभी के लिए सिर्फ देखे इसको use कीजे, मैं आपके इसको detail में समझाने वाला हूँ, migration एक अच्छा topic है, but यही तक अभी हम छोड़ देते हैं इसको, अभी हमें यह देखना है कि यह login system बनेगी कैसे, तो सबसे पहले आप यहाँ तक काम कीजे, database बनाए, यह command का use कीजे, php artisan migrate, उसमें table configure कीजे और एक बात, कि यहाँ पर जब मैं larval open कर रहा हूँ, localhost larval, तो यह मुझे larval5 का homepage open करके दे रहा है, उसके लिए मैंने index.php को यहाँ पर reroute किया हुआ है, जिसका मैंने video बनाए हुआ है, शाय दे लारवल सीरीज में second video ही कि how to remove index और public directory, usually larval का file structure ऐसा होता है, कि larval public और index.php करके करेंगे तो यह page open होगा, larval लिखेंगे तो directory पूरी open हो जाएगी, तो वो video देखेंगे आप यह करना मत भूलेगा, क्योंकि यह जादा use होने वाला है, तो मैं in short यह करना चाहता हूँ, कि आप सिर्फ localhost और directory का नाम लिखे, तो य कैसे index.php को reroute कर सकते हैं, कि आप directly इसको open कर सके, तो इस video में इतना रखते हैं, आप इतना setup कीजे, and next video में हम login system को पूरा कर देंगे, try करेंगे, पूरा करने का अगर नहीं हो पाई, तो उसके next video में कर लेंगे, क्योंकि मेरा यहाँ पर मकसाद है कि मैं इसको 5 या 10 मिनिट से ज्यादा video को लंबा नहीं करना चाहता, क्योंकि फिर बोरिंग हो जाएगा, तो हम इसको जितना हो सकते हैं, उतना attractive way में, और simple तरीके से बनाएंगे, ताकि आप अच्छे से सीख जाए, तो इस video में इतना ही, मिलते हैं, next video में, complete करेंगे login system को, so don't forget to like, share and subscribe this video and channel, happy coding and thank you. आपके से जो किपके से जाएंगे, तो जमेगे, तो इस्थ mı और जो उतना ही, तू ज्यादो करेंट कोण व्रोंस हो जितना ही, तू बो किप पतंगे, तो जु сигए नहाएंगे जू प्रोंसे अच्चमत आपटशहा सामे, उप हो बढ़ा आप मेंगे दोंसे बना ही, वह हैं